हेलो एवरीवन, आज के library एंड Information Science के इस वीडियो में आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे Library Automation के बारे में, यानी पुस्तकालय स्वचालन। Library Automation का ये जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। तो अगर अभी तक आपने BSI Academy channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video and please share this video. तो ये, ये वीडियो ऐसे कैंडिडेट जो कि UGC NET exam, SET exam, SLET exam या फिर KVS, DSSSB, EMRS में या फिर NVS में अपने किसी भी इवन आप किसी भी State Level की librarian की पोस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर Assistant Professor की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जिन पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे आपके साथ वो है what is library automation, what are the needs and purpose of library automation, what is automated circulatory control in the library, what are the functions of the automated circular control and what are the important topics of library automation. यानी हमारा जो डिस्कशन है, विचार विमर्श आपके साथ, library स्वचालन क्या है, पुस्तकालय स्वचालन की आवश्यकता क्यों पड़ती है और इसका क्या उद्देश्य होता है, पुस्तकालय में स्वचालित परिसंचरण नियंत्रण क्या है, स्वचालित परिसंचरण नियंत्रण के कार्य क्या-क्या हैं और पुस्तकालय स्वचालन के कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण विषय हैं, टॉपिक्स हैं जो कि आपको अपने Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से जिनको प्रिपेयर करना है, उनके बारे में आज हम लोग आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहला हमारा सवाल हमारे सामने जो आता है कि Library Automation क्या है, इसकी क्या डेफिनेशन जो है, जरा हम लोग जरा इसको देख लेते हैं। तो Library Automation के अंदर हम लोग जो है कि library automation is the use of the automatic and semi automated data processing the machines to perform the acquisitions, cataloguing and circulation. यानी Library Automation आपके लिए एक तरह का ऑटोमेटिकली और सेमी ऑटोमेटिकली जो डेटा का डेटा से प्रोसेस करके किसी भी मशीन से आपको पर्टिकुलर किसी बुक को एक्वेशन करने के लिए, आपकी कैटलॉग की फॉर्मिंग के लिए या फिर circulation जो करता है उसी को हम लोग जो है Library Automation कहते हैं। यानी वहां पर मैनुअली वर्क नहीं होता, आप सारे वर्क जो है मशीन से करते हैं और मशीन भी इवन ऐसा नहीं है कि मशीन जो है आपके लिए सारा वर्क जो है परफॉर्म करता है, उसमें डेफिनेटली आपका ही उसमें जो Control होता है वो आपके ही हाथ में होता है। तो Library Automation जो है ऑटोमेटिकली आपके लिए आपके डेटा के अकॉर्डिंग आपके लिए एक्वेशन, cataloguing एंड circulation इन तीनों एक्टिविटी को परफॉर्म करता है। अब बात आती है कि Library Automation की क्यों जरूरत पड़ती है और उसका क्या पर्पस होता है, तो पुस्तकालय स्वचालन की क्या आवश्यकता है और क्या इसके उद्देश्य हैं, जरा इसको देख लेते हैं। तो देखिए Library Automation की क्यों जरूरत पड़ी। Library Automation की अगर हम बात करें कि जिस हिसाब से, जिस गति से हमारा डेटा बढ़ रहा है, तो हमें काफ़ी जगह पर बहुत सारे मैनुअल Level की जरूरत पड़, मैनुअल पर्सन की जरूरत पड़ती है, स्टाफ की जरूरत पड़ती है। तो ये स्टाफ जो होता है हर समय हमारे पास मौजूद नहीं होता। इसके अलावा जिस हिसाब से हमारे जो यूजर्स हैं library के वो इंक्रीज हो रहे हैं, तो हर एक के लिए पर्टिकुलर किसी स्टाफ को मुहैया कराना पॉसिबल नहीं हो सकता। तो automation permits the decentralised access to the bibliography record by the multiple users, यानी एक ही रिकॉर्ड का, यानी एक ही पर्टिकुलर बिब्लियोग्राफी रिकॉर्ड है उसको बहुत जगह मल्टीपल यूजर यूज करना चाहते हैं, तो ये जो है Library Automation से पॉसिबल हो सकता है। तो Library Automation जो है किसी भी पर्टिकुलर, आप देखो यहाँ पे बिब्लियोग्राफी जो वर्क वर्क है, वो बिब्लियोग्राफी जो वर्ड यूज किया गया वो आपका वर्क से रिलेटेड है। वो बिब्लियोग्राफी आपका कोई पर्टिकुलर फाइल फॉर्मेट्स हो सकता है, वो आपकी फाइल हो सकती है, इवन कोई भी वर्क हो सकता है, पीडीएफ हो, इवन कोई बुक्स हो सकती है, तो वो मल्टीपल यूजर उसे यूज कर सके एक ही अलग-अलग जगह पर, जैसे उसे हम लोग जो है Library Automation की हेल्प से ऐसा कर सकते हैं। अब जैसे कोई एक फाइल का फॉर्मेट है, उस फाइल के फॉर्मेट पे काफी सारे यूजर्स जो हैं वो वर्क कर रहे हैं। अब एक यूजर जो है लंदन में बैठा है, कोई एक यूजर इंडिया में है, एक यूजर यूएस के अंदर है। तो ये जो वर्क है वहां पर इवन तीनों जो लोग हैं वो उस फाइल को मेंटेन कर रहे हैं, तो सबके लिए ये कर पाना तभी पॉसिबल होगा जब हम लोग कोई Automation टूल का यूज करेंगे। तो ये Library Automation जो है बिना टूल के पॉसिबल नहीं होती है। तो Library Automation के टूल कौन-कौन से हैं वो हम लोग जो है डिफरेंट अपने जो टॉपिक्स हैं उनमें हम लोग पढ़ेंगे। तो Library Automation के अंदर हम लोग जो है Information टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए, Information टेक्नोलॉजी का यूज करते हुए लाइब्रेरीज के रिजल्ट्स को और भी अच्छी तरह से, या मीन बोला जाए कि इनके जो ऑपरेशंस की जो एफिशिएंसी है उसको काफी Level पर, टेन एक्स Level पर हम लोग जो लेकर आते हैं। क्योंकि देखिए ऑपरेशन कौन-कौन से होते हैं library के, बहुत अलग-अलग होते हैं, जिसमें cataloguing होता है और आपका acquisitions होता है, इवन आपके लिए रिकॉर्ड मेंटेन करना होता है। तो ये सारा वर्क जो होता है आपका Library Automation में आसानी से किया जा सकता है। इसके अलावा library के जो स्टाफ्स होते हैं वो कंप्यूटर को उनके लिए अच्छा इंटरेस्टिंग बनाया जाए, एक्साइटिंग बनाया जाए, इसलिए भी जो है Library Automation किया जा रहा है। Then जिस तरह से IT की डिमांड जो है पिछले दशक में बढ़ी है और IT की हेल्प से हम लोग जो है प्रोडक्टिविटी को, उनके library स्टाफ के प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं, यानी एक सिंगल पर्सन भी एक library को मेंटेन कर सकता है अगर वो library जो है वो फुली Automated हो। तो ये जो है सारा काम जो है Library Automation के, के वे से ही पॉसिबल हो सकता है। इसके अलावा ये जो है Library Automation जो है it improves the quality of service related to the rendered by the library, यानी library के अंदर जो भी बहुत सारी सर्विस जो यूज की जाती है उन सर्विस को अच्छे Level में क्वालिटी से यूज किया जा सके, ऐसा केवल Library Automation जो है पॉसिबल करा सकता है। Then automated circular Automated circulation control in library से क्या समझते हैं, यानी पुस्तकालय में जो स्वचालित परिसंचरण नियंत्रण होता है वो क्या होता है, जरा देख लेते हैं। तो Automated Circulation Control के अंदर तो the library automation automated circulation control provide all the important information at the press of a key, यानी एक सिंगल प्रेस कंप्यूटर के या अपने लैपटॉप के की से पूरी की पूरी Information आपके स्क्रीन पे आ जाए, उसी को हम लोग जो है Automated सर्कुलर Circulation Control कहते हैं। और खास तौर से ऐसा जो है जो हमारी बहुत सारी जो आजकल की जो हाईटेक जो लाइब्रेरीज हैं उनमें जो है देखने को मिलता है। तो इससे क्या होता है, इससे जो होता है कि जो librarian है या फिर जो और भी स्टाफ लोग हैं, मेंबर्स हैं, उनके ऊपर जिस तरह का एक्वेशन का, cataloguing का, circulation का जो बहुत सारा वर्क अप लोड हो जाता है, उस वर्कलोड को कम करने के लिए जो है हम लोग जो है Automated सर्कुलर Control का यूज करते हैं। और इससे librarian और, और भी जो स्टाफ मेंबर्स होते हैं उनको जो वर्क वाकई में करने योग्य है एक मेंबर के लिए मैनुअली वो करते हैं, बल्कि अलावा बाकी जितने भी वर्क को अगर हम लोग जो है ऑटोमेट कर सकते हैं उसको जो है Automated Circulation Control की हेल्प से किया जाता है। तो Automated सर्कुलर Control में हमारी जो है बहुत सारी टेक्नोलॉजीज आती हैं। तो Automated cataloguing की कुछ स्टैंडर्ड्स भी है, जैसे मार्क यानी मशीन रीडेबल cataloguing जो है बहुत स्पीड स्पीड तरीके से जो है library आइटम्स को बहुत ही cataloguing फॉर्म में लेकर आ जाता है। देखिए ये cataloguing क्या होता है, cataloguing क्या होता है कि जो भी हमारे पास मटेरियल हमारे library के अंदर अवेलेबल है उसको प्रॉपरली क्लासिफाई करना, उसे कैटलॉग फॉर्म में लेके आने को ही हम लोग जो है cataloguing कहते हैं। इसके ऊपर जो डिटेल में एक वीडियो मैं आपके सामने प्रेजेंट कर दूंगा। तो Automated Circulation Control का अपना कुछ फंक्शन भी है, उसके क्या-क्या फंक्शन है, यानी एक स्वचालित परिसंचरण नियंत्रण के क्या-क्या कार्य हैं, जरा हम लोग देख लेते हैं। तो Automated सर्कुलर Control जो है इसमें किसी भी मेंबर को उसकी मेंबरशिप क्रिएट करना, यानी किसी भी यूजर को और किसी भी library का मेंबर बनाना, ये भी जो वर्क है ये फुली Automated हो चुका है इस समय। और आपको आपके library से एक आपको I card मिलता है, वो I card जो होता है बार कोड होता है, उसमें उस बार कोड को रीड करा के कोई भी बुक जो है आपके अकाउंट में डिलीवर कर दी जाती है। इसके अलावा किसी भी मेंबरशिप को, किसी भी मेंबर की मेंबरशिप की जो डेटा है उसका, उसकी मेंबरशिप कोड है वो प्रोवाइड किया जाता है। तो the searching the membership database by membership code, यानी आपके नाम से नहीं बल्कि आपके कैट, आपकी जो बार कोड की हेल्प से जो है आपकी पूरी फुली आपकी जो हिस्ट्री है वो आसानी से देखी जा सकती है। इसके अलावा issue the reminder for overdue books, यानी जो भी बुक आपने अपने लोन पर ले रखी है उसकी जो लास्ट डेट कब तक है और कितना समय बचा है उसके लिए, या फिर आपको कोई फाइन भरना पड़ रहा है, ये सारा वर्क जो होता है वो जो है आपका Automated Circulation Control में आता है। इसके अलावा searching the document database by accession number, title, author, subject etcetera, यानी किसी भी डॉक्यूमेंट को उसके नंबर की हेल्प से, उसके टाइटल की हेल्प से, या फिर ऑथर की हेल्प से, या फिर किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का है, हम लोग जो है डिफरेंट इंडेक्स करके उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। Then reserve, renew and recall function, यानी कौन सा वर्क हमें रिन्यू कराना है, रिकॉल करना है, रिजर्व करना है, ये भी जो है इसमें किया जाता है। Then provide the member statistic, यानी एक ही क्लिक पर कौन से मेंबर, सारी सभी मेंबर्स का डेटा कैटेगरी वाइज जो है हमारे सामने आ सकता है। अब वो कैटेगरी कौन कौन सी है वो डिपेंड करता है आपकी क्या क्यूरी है। Then overdue charges and generate the letters, charges को एक तरह से जनरेट करना और या फिर कोई भी लेटर्स है उनको जनरेट करना, वो जो है हमारा इसके अंदर आता है। Then stock का वेरिफिकेशन, ये भी जो है इसी वर्क के अंदर आता है। मेंबर की लॉग लिस्ट, पूरी कंप्लीट मेंबर की जो लॉग लिस्ट है वो भी इसमें आती है। Then report generation, बहुत डिफरेंट तरह की रिपोर्ट जो है हमारी बनाई जाती है जो कि इसी Automated Circulation Control के अंदर आती है। अब Automated Circulation Control के क्या एडवांटेजेस हैं, यानी देखिए जब मैं Automated Circulation Control बोल रहा हूं, मेरा कुल मिलाकर अपना जो कहना है वो Library Automation को ही उसे कहना है। इसके बहुत सारे एडवांटेज है। कुल मिलाकर पहला तो एडवांटेज ये है कि आप आसानी से कस्टमर सर्विस जो है, देखिए कस्टमर सर्विस वो ये वो वाली कस्टमर सर्विस है जो कि हम लोग Library में एक पर्टिकुलर यूजर्स को प्रोवाइड करते हैं, उसको आसानी से अच्छा किया जा सकता है। cataloguing की इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, यानी जो सूचीकरण जो सुधार है उसमें बहुत अच्छा काम किया जा सकता है। आसानी से कोई भी मटेरियल, कोई भी डॉक्यूमेंट जो है आसानी से एक्सेस किया जा सकता है। कलेक्शन यानी उनका संग्रह किया जा सकता है। पॉजिटिव इफेक्ट्स है इसके अपने खुद के, क्योंकि इसके अंदर एक तो बात यह है कि कोई भी, कोई भी जो स्पीड को लेकर कोई भी नकारात्मक कोई, कोई भी कोई कथन नहीं है। Then इसके अलावा और भी बहुत सारे एडवांटेजेस हैं जिसको हम लोग आगे वीडियो में देखेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स BSI Academy के द्वारा काफी सारे कोर्सेज जो है Library Science में प्रोवाइड किए जाते हैं, जिसमें UGC NET, SET exam, KVS, DSSSB, EMRS, NVS के कोर्सेज हैं, जिसमें Assistant Professor के कोर्स है, साथ में पीएचडी एंट्रेंस Exam के कोर्स है। इन कोर्सेज के लिए आप हमें हमारे व्हाट्सएप पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर जो है आपके स्क्रीन पे अवेलेबल है। इसके अलावा अगर कोई भी आपका कोई और भी प्रश्न है उसको भी हम आप हमसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। अब बात आती है कि कौन-कौन से ऐसे Library Automation के टॉपिक हैं, पॉइंट, टॉपिक हैं जो कि आपको अपने Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने हैं। जरा उनकी हमें एक ब्रीफ में डिटेल में आपको मैं बता देता हूं, जिसमें Library Automation पहला तो ये कि कौन से एरियाज के अंदर Library Automation पॉसिबल है, उसकी प्लानिंग क्या है और कौन-कौन से हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ती है जिससे किसी भी लाइब्रेरी को एक फुली Automated या फिर सेमी Automated बनाया जा सके। इसके अलावा कि इसे किस तरह से हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इसको हम लोग किसी तरह से इवेल्युएट कर सकते हैं, मूल्यांकन कर सकते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Then Library Automation के कौन-कौन से स्टैंडर्ड्स हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Then Features एंड एप्लीकेशन क्या है Library Automation के, जिसमें बार कोड क्या है, R F I D technology क्या है, क्यू आर कोड क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू जरूरी है और इनके ऊपर हम लोग जो है आपके सामने लेक्चर जो है बहुत जल्दी आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहे हैं। इसके अलावा बायोमेट्रिक क्या है, then smart card क्या है, तो ये सारे ऐसे Features हैं जो कि बहुत जरूरी हैं आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। Then Digitization क्या है, इसकी क्या प्लानिंग है, इसे कैसे हम लोग किसी भी मटेरियल का सामग्री का चयन करते हैं डिजिटल, इसे डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। Then hardware क्या होता है और कौन-कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो कि Digitization के अंदर प्रोसेस के अंदर हमारी हेल्प करते हैं। Then process क्या है किसी भी मटेरियल को उसे डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करने का। जैसे अभी अगर हम बात करें आधार कार्ड, आधार कार्ड में हमारी सारी Information जो है वो डिजिटल फॉर्म के अंदर है। तो इस पूरे प्रोजेक्ट को फुलफिल करने के लिए बहुत बड़े Level पर वर्क किया गया था, उसमें बहुत तरह के सॉफ्टवेयर हार्डवेयर की जरूरत पड़ी थी। तो ये एक तरह का बुक्स को भी Digitization में लाने के लिए जो है काफी वर्क करना पड़ता है। तो इस पूरी प्रोसेस क्या देखने को मिलती है। साथ में कौन-कौन से ऐसे इश्यूज हैं जिसमें हमें Digitization में पढ़ने पड़ते हैं। Then Digital Library की क्या उत्पत्ति है, उसकी जेनेसिस क्या है, क्या इसके कैरेक्टरिस्टिक है, क्या इसके टाइप्स हैं, कौन से क्या इसके आर्किटेक्चर्स हैं, ये पढ़ते हैं। इसके अलावा Digital Library के अंदर इसके स्टैंडर्ड्स, इसके फॉर्मेट्स, इसके प्रोटोकॉल, साथ में डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफाई यानी जिसे हम लोग शॉर्ट में डीओआई कहते हैं, वो क्या होता है, ये सारा जो है Digital Library में आपको पढ़ना है। Then Digital Preservation, Digital Preservation का मतलब ये आता है किसी भी बुक्स को या किसी भी मटेरियल को हम लोग डिजिटली अगर प्रिजर्व कर रहे हैं तो उसके क्या स्टैंडर्ड्स हैं, क्या उसकी जरूरत पड़ती है, क्या उसके पर्पस है, क्या उसका स्टैंडर्ड्स है, क्या उसके मेथड्स है, क्या उसकी टेक्निक्स है, साथ में कौन-कौन से ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिन्होंने Digital Preservation को इंडियन गवर्नमेंट ने लगाया है, साथ में State गवर्नमेंट ने भी लगाया है। साथ में इसमें नेशनली और इंटरनेशनल के कौन-कौन से ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि Digital Preservation के अंदर कैटेगरी में आते हैं। Then Digital Library initiative क्या है और इसके अंदर नेशनल Level पर और इंटरनेशनल Level पर कौन-कौन से ऐसे Digital Library इनिशिएटिव हैं जो कि आपको पढ़ने हैं। साथ में Institutional Repositories कौन-कौन सी है, इसकी क्या नीड है, क्या इसका पर्पस है, क्या इसके टाइप्स हैं, कौन-कौन से टूल्स हैं जो कि इंस्टीट्यूशन रिपोजिटरी के अंदर आते हैं। Then इसमें और भी हैं, जैसे इंस्टीट्यूशन रिपोजिटरी भारत में कौन-कौन सी हैं, जैसे R O A R, D O A R and Sherpa Romeo क्या है, ये पढ़ने आपको। साथ में कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम क्या है, जिसमें इसका आर्किटेक्चर किस, किसके आर्किटेक्चर में काम करते हैं, डेटा इंटीग्रेशन क्या होता है, सीएमएस सॉफ्टवेयर कौन कौन से एग्जांपल है, जैसे वर्डप्रेस है, जूमला है, बहुत सारे और भी आपके कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। इसके अलावा इसमें क्या सिलेक्शन हम लोग करते हैं, कैसे इंप्लीमेंट करते हैं कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम का, ये भी हम लोग जो है पढ़ेंगे। साथ में इसका इवेल्युएशन कैसे किया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। देन एप्लीकेशन कौन कौन सी है Artificial Intelligence की, जैसे एक्सपर्ट सिस्टम क्रिएट करना, रोबोटिक्स क्रिएट करना library के पॉइंट ऑफ व्यू से। Then social mobile analytics cloud क्या है, S M S, S M A C क्या है, देन क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होती है, ये सब आपके इसमें कैटेगरी में आते हैं। देन Ontology क्या है, इसमें कौन कौन से टूल्स हैं, जैसे R D F, R D F S, पोर्टगी, ये पोर्टगी जो है, और सेमेंटिक वेब्स किसे कहते हैं, ये जो है आपके Ontology के पार्ट हैं। देन लिंक डेटा क्या होता है, बिग डेटा क्या है और डेटा माइनिंग क्या है, साथ में डेटा हार्वेस्टिंग क्या है, इन सभी की डेफिनेशंस और साथ में इसके एग्जांपल्स जो हैं आपको अपने Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने हैं। देन इसके अलावा आपका कोई भी सवाल है आप हमें यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं, डेफिनेटली हम आपका जो है रिप्लाई करेंगे। इसके लिए और इसके अलावा आप हमें हमारे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज में एनरोलमेंट के लिए या कोर्सेज की इंक्वायरी के लिए भी आप हमें हमारे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर आपके स्क्रीन पर अवेलेबल है। और अगर अभी तक आपने BSI Academy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, subscribe this channel, like this video, please share this video. तो मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। आपने हमें सुना उसके लिए थैंक यू।